आपने जरूर सुना होगा और क्रेन को आपने देखा भी होगा तो इस वीडियो में हम आपको क्रेन की सकती, क्रेन के परकार और क्रेन कितने तरह से चलाई जा सकती है ये बताएंगे हेलो फ्रेंड्स, एक्ट आफ रियल टेम आपका सौगत है ऐसे कटिन कारियों के लिए क्रेन का निर्मान किया गया है निर्मान उद्योगों में तो क्रेन की मुख्य भूमी का है इस समय ये दुनिया बहुत तेजी से विक्सित हो रही है बड़ी-बड़ी इमारते और बड़े-बड़े फुलों को क्रेन के मार्टियम से बहुत ही ज्यादा कम समय में पूरा कर लिया जाता है क्रेन दो परकार की होती है एक होती है जिप क्रेन इसको बाहु क्रेन भी कहते है जहाँ 180 डिगरी तक घूम सकती है और दूसरी होती है उपरी क्रेन इसे ओवरहेड क्रेन भी कहते है या उपरी क्रेन केवल आगे पीछे और दाएं बाएं ही सामान को उठा के रख सकती है इस ओवरहेड क्रेन का यूज आरखानों में काफी होता है क्रेन तीन तरह की शक्तियों से चल सकती है जो क्रेन चलाने की पहली शक्ती होती है, होती है भाब से चलने वाली क्रेन, इन क्रेनों के लिए भाब बनाने का वॉयलर या तो उनके साथ लगा होता है, या अलग से क्रेनों को वॉयलर से भाब दी जाती है, दूसरी होती है बिजली पे चलने वाली क्रेने, इन क्रेनों का उपयोग सबसे ज़्यादा तेई से बढ़ रहा है वीडियो ची लगे तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके हमें इंक्रेज कीजिए